टीवी का विवादित शो बिग बॉस सीजन 16 हमिशा की तरह इस बार भी सुर्ख्यों में छाया हुआ शो को शुरू हुए लगभग 50 दिन हो चुके हैं और अब तक बिग बॉस में कई उतार चढ़ाव देखने को मिले नई सीजन में लड़ाई जगड़े के साथ साथ हाथा पाई की भी नौम बता चुकी है बिग बॉस के घर में मचे इन बवालों के बीच अब तक चार खिलाडी शो से बाहर भी हो चुके हैं वहीं इस हफते का नौमिनेशन भी सामने आ गया है इस बार शो से बाहर होने के लिए एक साथ पाँच खिलाडी नौमिनेट हुए हैं बिग बॉस 16 से सबसे पहले बाहर होने वाले कंटेस्टेंट की बात करें तो टीवी अक्ट्रेस श्रीजिता डे शो से पहले हफते में एलिमिनेट हुई थी उनके बाद मान्या सेंग, फिर गोरी नागोरी और बीते हफते गौतम विज का सफर घर से खत्म हो गया अब आने वाले एलिमिनेशन के लिए पाँच घर वाले नॉमिनेट हुए हैं, इनमें अंकित गुपता का नाम पहले ही सामने आ चुका है नॉमिनेशन की खबर सामने आने के बाद से अंकित को सोशल मीडिया पर फैंस का जबरदस्ट सपोर्ट मिल रहा है बिग बॉस सोला के घर से बेघर होने वाले कंटेस्टेंट में अंकित गुपता के अलावा जिन चार कंटेस्टेंट का नाम शामिल है वो है अर्चना गौतम, सौंदर्या शर्मा, MC स्टैन और सुम्बुल तौकीर बतादे कि अंकित गुपता, अर्चना गौतम, सौंदर्या शर्मा और सुंबुल तौकीर एलिमिनेशन टास्क के चलते नॉमिनेट हुए लेकिन MC स्टैन को सीधा बिग बॉस ने नॉमिनेट किया है बीते हफते MC स्टैन ने शालीन भनोग पर हाथ उठाया था घर का नियम तोड़ने के कारण होस्ट सल्मान खान ने उन्हें सजा सुनाई जिसके अनुसार वो लगातार चार हफतों तक नॉमिनेट रहेंगे बतादे कि इस बार कौन बेघर होगा इसे लेकर भी तरह तरह की खबरें सामने आ रहे है नॉमिनेट हुए कंटेस्टेंस में सुम्बल का गेम सबसे वीक है वो बाकी नॉमिनेटेट कंटेस्टेंस के मुकाबले कम दिखाई देती है ऐसे में लग रहा है कि इस हफते सुम्बल का शो से पत्ता साफ हो सकता है वैसे सुम्बुल कई बार नॉमिनेट हो चुकी हैं लेकिन हर बार वो बच जाती हैं फैंस उन्हें वोट्स देकर बचा लेते हैं लेकिन इस बार लग रहा है कि सुम्बुल के जाने के चांसे थोड़े जादा हैं ऐसे में देखने वाली बात तो अब ये होगी कि क्या वाकई में इस हफ़ते सुम्बुल का शो से पत्ता साफ होता है या नहीं वैसे आपका इस खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉस 16 से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ झाले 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 खबरों के जानने करके जाएं और बने रहे हमारे साथ